हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं कि आप सभी भी बहुत ही अच्छे होंगे। pregnancy के टाइम पर बहुत सारे चेंजेस, बहुत सारे बदलाव देखने को मिलते हैं। कुछ महिलाओं की क्वेरीज होती है कि हलचल होने वाली जो बेबी की मूवमेंट होती है उससे कैसे जानें गर्भ में बेटा होगा या बेटी होगी, लड़का कब से हलचल करता है, लड़की कब से हलचल करती है। आज मैं इस वीडियो में हलचल से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं वो सारी इस वीडियो में क्लियर करने वाली हूँ। अगर आप गर्भवती हैं और आपके भी मन में बहुत सारे डाउट हैं हलचल को लेकर, तो प्लीज़ हमारी इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा। आपकी काफ़ी मदद भी होगी और सारे डाउट भी क्लियर हो जाएंगे। प्लीज़ कमेंट में ये ज़रूर बताइएगा कि आपकी pregnancy का कौन सा महीना चल रहा है, क्या आपको अपने बच्चे की मूवमेंट अच्छे से फील होती है या फिर नहीं। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। pregnancy से जुड़ी और वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि pregnancy के सातवें, आठवें, नौवें महीने में बच्चे की जो मूवमेंट होती है वो आपको अच्छे से फील होती है। हालांकि पाँचवें महीने से लेकर बच्चा जो होता है वो अच्छे से मूवमेंट करने लगता है, लेकिन जैसे ही pregnancy का सातवां महीना शुरू होता है, यानी कि pregnancy की तीसरी तिमाही शुरू होती है, तो भाई बच्चे की मूवमेंट आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फील होने लगती है, क्योंकि सातवें, आठवें और नौवें महीने में बच्चे का डेवलपमेंट जो होता है वो बहुत तेज़ी से होता है। बच्चे का विकास बहुत तेज़ी से होता है, जिसकी वजह से भाई आपको बच्चे की जो मूवमेंट है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फील होने लगती है। खास करके तब जब आपकी डिलीवरी का समय नज़दीक होता है। मान लीजिए नौवां महीना लग गया है या फिर नौवां महीना एंड होने वाला है, तो बच्चा जो है वो पूरी तरह से घूम नहीं पाता है, लेकिन उसके जो हाथ पैर होते हैं वो बहुत तेज़ी से आपको फील हो सकते हैं। मतलब जो हलचल है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाती है लास्ट टाइम पर। ठीक है, अब मैं आपको ये भी बता देना चाहती हूँ कि अगर आपकी pregnancy के फाइव मंथ कंप्लीट हो चुके हैं और आपको अपने बच्चे की मूवमेंट अभी तक फील नहीं हुई है, तो ऐसे में भी आपको तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। पूरी pregnancy आपको बच्चे की मूवमेंट को ट्रैक करते रहना है, क्योंकि भाई बच्चे की मूवमेंट ही आपको बताती है कि आपका बच्चा गर्भ के अंदर ठीक है या फिर नहीं। अगर बच्चा हर पाँच से दस मिनट के अंदर मूवमेंट कर रहा है, दिन में दस पंद्रह बार आपको फील हो जाती है मूवमेंट, तो बिल्कुल भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपका बच्चा ही बता देता है कि मैं एकदम ठीक हूँ। हलचल से वो बहुत आपको सब कुछ जानकारी देता रहता है। तो जल्दी जल्दी हलचल फील हो रही है तो समझ लीजिए बच्चा ठीक है। लेकिन पाँच महीने कंप्लीट होने के बाद भी अगर आपको अपने बच्चे की मूवमेंट फील ना हो तो तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर कीजिएगा।
अब लास्ट टाइम पे क्या होता है, बच्चे की जो मूवमेंट होती है वो थोड़ी कम हो जाती है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि पूरी तरह से कम हो जाती है। बच्चा मूवमेंट करता है लेकिन बहुत तेज़ी से करता है। जब भी करेगा बहुत तेज़ी से किक्स करेगा, जिससे आप समझ भी पाएंगे कि उसके शायद हाथ या फिर पैर चुभ रहे हैं। आप अच्छे से फील भी कर सकती हैं। लेकिन लास्ट टाइम पे कभी-कभी ऐसे भी केसेस हो जाते हैं जैसे कि डिस्चार्ज होने लगता है बहुत ज़्यादा, जिसकी वजह से जो मूवमेंट होती है वो कम हो जाती है। लेकिन आपको हमेशा ध्यान रखनी है कि कभी भी pregnancy में पानी आए, बहुत ज़्यादा डिस्चार्ज हो जाए तो आपको तुरंत हॉस्पिटल जाना चाहिए। ऐसे में भी बच्चा जो होता है वो कम मूवमेंट करता है। अच्छा, जब बच्चे की मूवमेंट फील ना हो तो थोड़ा मीठा खा के देखिएगा, आपका बच्चा हो सकता है तुरंत शायद मूवमेंट करने लगे। काफ़ी लोग बोलते हैं लड़का कौन से महीने से हलचल करता है, लड़की कौन से महीने से हलचल करती है। कुछ लोग बोलते हैं लड़का जो होता है वो लेट हलचल करता है, पाँचवें छठवें महीने सातवें महीने से हलचल करता है, लड़कियां जल्दी हलचल करने लगती हैं। देखिए, इन बातों का कोई साइंटिफिकली प्रूफ नहीं है दोस्तों, तो मैं भी ये दावा बिल्कुल नहीं करती कि भाई लड़का होगा तो लेट हलचल करेगा, ऐसा नहीं होता है मेरे दोस्तों। प्लीज़ हमारी बातों को समझने की कोशिश करें।